तो दोस्तों औद्योगिक रोजगार अधिनियम मतलब कि अगर आप सरकारी कर्मचारी बनते हैं, ठीक है, कल दिन अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय बनते हैं तो आपको ये 28 प्रकार के जो है रूल को मानने पड़ेंगे। और यह मेरा एमए का, मैं जब अपना सिलेबस पढ़ रहा था, ठीक है, एमए public administration है मेरा, तो उस टाइम पे मुझे लगा कि ये आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए। तो आइए देखते हैं, ये दुराचार से जुड़े कुछ 28 कानून हैं जो कि सरकारी एम्प्लॉय को मानना पड़ेगा। पहला है मनमाने ढंग से अधीनस्थ द्वारा अवज्ञा या आदेशों की अवहेलना, ठीक है, अधीनस्थ मतलब आपसे जो नीचे काम करते हैं। दूसरा है नियोक्ता के व्यापार संबंध में चोरी या धोखाधड़ी या बेईमानी करना। तीसरा है किसी लिखित आदेश, सूचना या आरोप पत्र को स्वीकार न करना। चौथा है चल रहे कार्य का नियोक्ता की संपत्ति को जानबूझकर नष्ट करना, ठीक है, अनजाने में नहीं, जानबूझकर नष्ट करना। पांचवा बोला गया है कि सुरक्षा सावधानियां या नियमों का पालन न करना। अगला है रिश्वत लेना, जो कि सबसे हम लोग यही तो जानते ही हैं, रिश्वत लेना या देना या अन्य गैर कानूनी तरीकों से इच्छाओं की पूर्ति करना। सातवां है कार्यालय में देर से आना या बिना छुट्टी के लिए महीने में चार बार से अधिक दिन न आना, ठीक है, ये भी है। सब कुछ ध्यान से सुनिएगा। एट नंबर पे बोला गया है कि लगातार दस दिनों तक बिना आज्ञा लिए गैर हाजिर रहने की अभ्यासी आदत बिना उचित बिना उचित कारण या संतोषजनक उत्तर दिए स्वीकृति छुट्टी से अधिक छुट्टी लेना, जितना दिन का छुट्टी दिया गया है उससे ज़्यादा छुट्टी लेना, ठीक है, ये सभी दंडनीय दुराचार से जुड़े हुए हैं और अनुशासनहीनता को दिखाते हैं। नाइन नंबर पे है कि बिना आज्ञा के गैर हाजिर रहना। टेन नंबर में है कि किसी सहयोगी या अधिकारीगण पर हमला करना, गाली गलौज करना या डराना या उसे धमकी देना। आगे देखते हैं, और ये सभी भारत के संविधान में लिखा गया है, ठीक है, ऐसे ही नहीं मैं बोल रहा हूँ। आगे देखते हैं तो इसमें बोला गया है कि व्यसन का आदी होना, यानी कि किसी प्रकार का नशा वगैरह करना, या व्यसन के प्रभाव में संगठन में कार्य करने आना। मान लीजिए दारू वारू पीने आ रहा आप कंपनी मतलब कि ऑफिस में आ गए हैं काम करने के लिए। बारह नंबर है प्रतिबंधित क्षेत्रों में थूकना, धूम्रपान करना, ये सभी रोक है। फिर है कि कार्य के दौरान सोना, बहुत से लोग होते हैं कि क्या होता है कि काम के दौरान अपने नींद मारने लगते हैं, झपकी लेने लगते हैं। चौदह नंबर है अन्य कर्मचारियों के काम में अनियमित ढंग से हस्तक्षेप करना, ठीक है। पंद्रह नंबर में है कि काम के प्रति लापरवाही की आदत, ठीक है। सोलह नंबर में है किसी रोग का बहाना बनाकर कार्य न करना या काम धीमी गति से करना, जितना की ज़रूरत है उससे ज़्यादा धीमी गति से करना, किसी रोग का बहाना बना दिया और छुट्टी ले रहे हैं और छुट्टी ले रहे हैं। सत्रह नंबर है हिंसा का प्रचार या उससे बढ़ावा देना। अठारह नंबर है चौदह दिन पहले ही अनिवार्य सूचना दिए बिना आप हड़ताल पे करना, यानी कि अगर आपको हड़ताल करना है तो उससे चौदह दिन पहले आपको अनिवार्य सूचना देना पड़ेगा।
आगे देखते हैं, तो नेक्स्ट पेज देख लेते हैं। देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन बोल रहा हूँ, उन्नीस नंबर पे पॉइंट में बोला गया है कि किसी भी न्यायालय यानी कि किसी भी कोर्ट में किसी भी आपराधिक अपराध के लिए चल रहा मुकदमा। ट्वेंटी नंबर में है। बीस नंबर पे है कि विभागीय लेखों का गैर कानूनी ढंग से संचार करना। अगला है इक्कीस नंबर, इसमें बोला गया है कि बिना बिना प्रबंधन की आज्ञा के यानी कि बिना मैनेजर के आज्ञा के किसी भी उद्देश्य के लिए पैसा इकट्ठा करना या प्रचार करना। बाईस नंबर है कि बिना प्रबंधन की आज्ञा मतलब कि बिना अपने आप सचिव से आज्ञा ले लिए, बिना हेड से आज्ञा लिए कंपनी के प्रांगण में किसी प्रकार का सभा बुला देना या लोगों को भीड़ इकट्ठा कर देना, ठीक है। तेईस नंबर में है कि संगठन के प्रांगण में पैसा पैसों को ऋण पर देना या अन्य कोई निजी व्यवसाय अपना काम शुरू कर देना, अपना पर्सनल काम नहीं शुरू करना है। चौबीस नंबर में है कि नियुक्ति के समय नाम, पता, पिता का नाम, शिक्षा, अनुभव इत्यादि के बारे में झूठी जानकारी देना। पच्चीस नंबर में है कि अफवाह फैलाना, गलत सूचना देना या उत्तेजक व्यक्त व्यक्त देना जिससे कि प्रबंधन या अधिकारियों की प्रतिष्ठा पर दाग लगे। छब्बीस नंबर में बोला गया है कि किसी वस्तु के बारे में शंका करना। सत्ताईस नंबर है किसी दुराचार को बढ़ावा या समर्थन देना। अट्ठाईस नंबर है संगठन पर लागू होने वाले किसी भी कानून का उल्लंघन करना। ये सभी बोले गए हैं कि उपरोक्त वर्णन से यह स्पष्ट है कि आदर्श आदेश रोजगार की शर्तों व स्थितियों को निश्चित करते और साथ ही नियोक्ता व कर्मचारी के दिन प्रतिदिन के संबंध को भी परिभाषित करते हैं कि वह व्यक्ति मतलब कैसा काम करता है। जब इतने सारे गुण देखेंगे आप किसी में तो ऑब्वियसली पता चल जाएगा कि वह व्यक्ति दिन भर में कैसा काम करता है। फिर बोला गया कि प्रबंधन को अधीनस्थों द्वारा किए गए दुराचार के विरुद्ध अनुशासनात्मक कार्यवाही करने का अधिकार है। अगर आप मान लीजिए आप सीनियर हैं और आप अपने छोटों पे कोई भी मतलब किसी प्रकार का ऐसा नहीं कर सकते हैं कि उनका भी यार काम है, ठीक है, तो आप किसी प्रकार का दुराचार नहीं कर सकते हैं। अगर ऐसा करते हैं तो वह न्यायिक जो है जुडिशियल, नेचुरल जुडिशियल के तहत आपको कोर्ट में जाकर के शिकायत कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थे कुछ अट्ठाईस रूल जो कि सरकारी कर्मचारी को पालन करना पड़ता है। चलिए इसी तरह से जब भी कोई मुझे लगेगा कि इंटरेस्टिंग टॉपिक है तो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। Thank you.